हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरे पास T5 Android car stereo है और ये प्लेयर 360 को डायरेक्ट सपोर्ट करता है। ये 360 वाला वेरिएंट है। और यदि आपको इसमें नॉर्मल back camera चलाना है, single back camera, या फिर 360 चलाना है और इसमें एप्लीकेशन नहीं आ रहा है, तो इसकी सेटिंग कहाँ पर होती है 360 को ऑन ऑफ करने का। 360 को आप ऑफ करोगे तो नॉर्मल back camera चला सकते हो, single back camera, और 360 को आप ऑन करोगे तो 360 कैमरा आपका चलेगा, 4 कैमरा। तो इसके लिए आपको कार सेटिंग में जाना है, then system setting, then factory setting and again factory setting, और यहाँ पे पासवर्ड टाइप करना है 1617 या फिर 2014, या फिर मैं पासवर्ड जो भी इसका पासवर्ड होता है नीचे मेंशन कर दूंगा, then confirm. और यहाँ पे आपको 360 का ऑप्शन दिखेगा, इसको मार्क कर देना है तो ये 360 में आ जाएगा। ओके, यदि नॉर्मल single camera चलाना है तो इसको डिसेबल कर देना है। ओके, डिसेबल करने के बाद सेव करना है, यदि इनेबल होगा तो डिसेबल कर लेना single camera के लिए, और यदि 360 चलाना है तो आपको इनेबल करना है। ओके, आप जब इनेबल करके सेव करोगे तो आपका ये प्लेयर में 360 की एक एप्लीकेशन आ जाएगी, जो कि रीस्टार्ट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये अभी प्लेयर रीस्टार्ट होगा, इसके बाद मैं दिखाता हूँ 360 की जो एप्लीकेशन आएगी। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो प्लेयर रीस्टार्ट हो चुकी है। जैसे ही आप एप्लीकेशन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर 360 पैनोरमा एक एप्लीकेशन आ जाएगी। यदि ये एप्लीकेशन 360 पैनोरमा के नाम से आ रहा है तो it means कि आपका 360 सपोर्टेड प्लेयर है, या फिर यहाँ पे 360 के बाद कुछ चाइनीज कैरेक्टर आता है तो it means कि आपका 360 प्लेयर नहीं है, तो आप उसमें ट्राई नहीं करना 360 चलाने का, क्योंकि चलेगा नहीं। यह ऐसे इंग्लिश में लिखा आना चाहिए 360 पैनोरमा। और इसकी कैमरे की सेटिंग के लिए आप इसको ओपन वैसे क्लिक करोगे तो ओपन अच्छे से हो जाएगी, यदि चाइनीज कैरेक्टर में होगा तो ओपन नहीं हो पाएगी। यहाँ पे देख सकते हो 360 की एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। इसमें कैमरा अभी मैंने प्लग नहीं करा हुआ है इसलिए ये ब्लैंक आ रहा है। और इसकी कैमरे की सेटिंग के लिए 360 की कैमरे की सेटिंग के लिए आपको दोबारा से कार सेटिंग में जाना है, सिस्टम सेटिंग, फैक्ट्री सेटिंग और अगेन फैक्ट्री सेटिंग 1617 पासवर्ड डालना है, या फिर आप साथ साथ में उस टाइम भी कर सकते थे जब आपने इनेबल करा था। और फिर यहाँ पे आपको जाना है बैक कार सेटिंग में, और यहाँ पे जो Resolution है aux, TV and rear and front, सब में आपको एक ही Resolution पुट करना है। जिस Resolution का आपका कैमरा होगा, सपोज कि 720 का कैमरा होगा तो आपको यहाँ पे 720 25 हर्ट्ज सेलेक्ट करना है। 1080 का कैमरा होगा 1080 25 हर्ट्ज इसको सेलेक्ट करना है। ये अभी 1080 25 हर्ट्ज पर सिलेक्टेड है। ये कैमरा होगा तो इस ऑप्शन पे चलेगा इस Resolution का, या 720 Resolution का कैमरा होगा तो आप इस Resolution पर क्लिक कर सकते हो। जैसे एक में कैमरा सेव करोगे, मैंने सेलेक्ट करा 720 25 हर्ट्ज, सारे में आपको जितनी भी ऑप्शन है सब में एक साथ चेंज होता हुआ दिखाई दे देगा। देख सकते हो यहाँ भी 720 आ रहा है, यहाँ भी 720, यहाँ भी 720, या फिर 1080 का कैमरा होगा इसको सिलेक्ट करोगे सब में चेंज हो जाएगी। ओके, उसके बाद क्या करना है, ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आप सेव कर देना। सेव करने के बाद जब आप, आपका प्लेयर रिस्टार्ट होगा तो आप 360 एप्लीकेशन ओपन करोगे कैमरा प्लग करके, तो आपका एप्लीकेशन चालू हो जाएगा और कैमरा आपका यहाँ पे कैमरे की व्यू आ जाएगी। Okay, thank you.